नमस्कार, good afternoon everyone, welcome to the online platform of Law Prep Judiciary. देखिए, आज जो हमारी क्लास है वो बहुत ही शानदार होने वाली है, क्योंकि दो मॉक टेस्ट कराने वाला हूं, दो, ठीक है, वो भी एक ही क्लास के अंदर 35 मार्क्स के वो मॉक टेस्ट होंगे। यानी कि पहला जो मॉक टेस्ट होगा वो 35 क्वेश्चंस का, और जो दूसरा होगा वो कौन सा होगा, 35 क्वेश्चंस का। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए जो है हमारी इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। ओके, ठीक है, हाँ, मध्य प्रदेश का ऑब्वियसली है ये। और ये वाली जो क्लास में जो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट कर रहा हूं आप लोगों को, ये क्लास 10 जनवरी को बुक हो चुकी है। ठीक है, 10 जनवरी को ये शेड्यूल हो चुकी है, 10:30 बजे है सुबह, और ये क्लास 50 मॉक टेस्ट एक ही क्लास में इंग्लिश के। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास को फर्स्ट मॉक टेस्ट के साथ में। राइट, एक छोटा सा थम्स अप तो दीजिए फटाफट से। हाँ ठीक है, फटाफट से एक थम्स अप तो करिए। मैं क्या एक मिनट इसलिए वेट कर रहा हूं कि जो भी स्टूडेंट आ सके वो आ जाएं फटाफट से। राइट, आप भी अगर शेयर कर सको तो प्लीज शेयर कर दीजिएगा, दो मॉक टेस्ट हैं। हाँ ओके, थम्स अप आ चुका है। राइट, ओके then, तो सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। हाँ, by which one of the following acts was created by federal court in India? देखिए, फेडरल कोर्ट सुप्रीम कोर्ट नहीं है ये, फेडरल कोर्ट और आरबीआई का जो फॉर्मेशन है, है ना, क्रिएशन है, वो किसके तहत हुआ था बताना है, कौन से एक्ट के तहत हुआ था ये फटाफट से बताएं, है ना, बहुत ही जरूरी है ये। और एक विनती है छोटी सी, कोई भी नई चीज नहीं उठानी है, एग्जाम के अंदर दिन बचे हैं कम, कोई भी नई चीज नहीं उठानी, कोई नया एक्सपेरिमेंट आपको नहीं करना है। जो क्लास चल रही है वो देख लीजिए, डेट सेट, अब आगे कुछ नहीं करना है। इसका आंसर है government of India act 1935। Next question, on which day did the constituent assembly hold its first meeting? यहां पे ये नहीं पूछा है एडॉप्टेड, इनेक्टेड, है ना, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिए गए। अब पूछा है कि जो संवैधानिक सभा जो थी उसकी पहली बैठक यानी कि फर्स्ट मीटिंग कब हुई थी, ये पूछा है। ठीक है, पहला 9 नवंबर 1946, 9 दिसंबर, 9 नवंबर 1947 या 9 दिसंबर 1947। तो ये सैतालीस सैतालीस तो हो ही नहीं सकता। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, 9 नवंबर नहीं है, दिसंबर है। 9 दिसंबर 1946 को पहली मीटिंग हुई थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की, जिसमें सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जो थे टेम्पररी प्रेसिडेंट, और उसके बाद आगे की जो भी मीटिंग्स थी उसके परमानेंट कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, next question, According to doctor B R Ambedkar, which of the following parts of the Indian Constitution is a novel feature of Indian Constitution? देखिए 5 मार्क्स तो कॉन्स्टिट्यूशन के, 5 क्वेश्चन कॉन्स्टिट्यूशन के होंगे इस मॉक टेस्ट में, आ, 10 क्वेश्चन होंगे कंप्यूटर के, ठीक है, 10 क्वेश्चन होंगे जीके के, करंट अफेयर्स के, एमपीजीके के, और 10 क्वेश्चन इंग्लिश के, ठीक है। तो इससे टोटल जो है 35 बनता है। ये 35 नंबर की तैयारी मैं पूरी तरह से करवा चुका हूं, अब सिर्फ रिवीजन करवा रहा हूं, ध्यान रखिएगा। ओके, तो, आ, बी आर अंबेडकर ने, आ, जो है यहाँ पे किसे नोवल फीचर कहा गया है, फटाफट बताना है। जी जी, आप लोग मुझे समझ नहीं आ रहा ये फंडामेंटल राइट्स को क्यों नोवल फीचर बता रहे हैं। इसका आंसर, अ, डीपीएसपी है जी, directive principle of state policy है इसका आंसर, ठीक है ना। हाँ, सी है नोवल फीचर्स। ये गलत मत करिए एग्जाम के अंदर, बहुत खतरनाक क्वेश्चन है ये। Next question, which constitutional amendment, कौन से संवैधानिक, अ, अमेंडमेंट के संशोधन से, अ, 21 साल से 18 साल से उम्र क्या, अ, सॉरी 21 साल से उम्र 18 साल कर दी गई थी, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। तो वो कौन सा अमेंडमेंट था, कौन सा संशोधन था, वो था sixty first constitutional amendment. Next question, हाँ perfect. The ideals of liberty, equality and fraternity. देखिए बहुत जरूरी क्वेश्चन है। एक तो जापान वाला आएगा क्वेश्चन, जापान से क्या बोरो किया था, फटाफट से बताएँ कि जापान से क्या बोरो किया था, और कमेंट बॉक्स में भी बताएँ बिल्कुल, राइट। हाँ, यस you can, English का ऐसे आप चेक करवा सकते हैं मुझे। हाँ, तो लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी की अगर हम बात करते हैं तो ये लिया गया था फ्रेंच रिवॉल्यूशन से, फ्रेंच से लिया गया था। बिल्कुल प्रोसीजर ऑफ लॉ मैं आपको बताना चाहता हूं, जापान से प्रोसीजर एस्टेब्लिश बाय लॉ लिया गया था। ये दोनों क्वेश्चन बहुत जरूरी है MPCJ 2023 के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, एक्सट्रीम ओल्ड एज। देखिए ये 5 क्वेश्चन संविधान के खत्म हो गए। हाँ, ये थर्टी, 35 मार्क्स का मॉक टेस्ट है जिसमें इस तरह से मैंने आपको लेके आया हूं, राइट। अब आ गया है English. Extreme old age when a man behaves like a fool. English में चिंता करने की जरूरत नहीं है, 10 तारीख वाली क्लास देखनी है। 10 तारीख टेंथ जनवरी को आप अपने कैलेंडर के अंदर बुक कर दो, क्योंकि आप लोगों को 10:30 बजे से लेके 12:30 तक मेरे साथ ही रहना है। 10:30 से 12:30 तक मेरे साथ ही रहना है। हाँ, चाहे आप कहीं भी बैठे हो, जरूरी है 50 mock test, it is, it is not a joke. 50 mock test कराऊँगा मैं इंग्लिश के, बहुत जरूरी है। इसका आंसर कहते हैं, आ, सटिया जाना, ठीक है। डोटेज एज हर एक की लाइफ में आती है, चाहे वो कैसा भी पर्सन हो, आती ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
She said my husband has just been promoted. ठीक है, इसको हमको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट। तो हैज को हमको हेड करना है। क्या करना है? हैज को हेड। हेड कहाँ है देख लो, यहां पे आंसर है, सीधा सीधा आंसर। यही वो ट्रिक्स है, यही वो टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो मैं आपको मॉक टेस्ट के 50 मॉक टेस्ट के साथ साथ में कराता रहूंगा, है ना। अब 50 मॉक टेस्ट है, 500 क्वेश्चन है, 500 में से 10 नहीं फंसेंगे क्या? आप खुद बताओ, है ना। सारे ही तरह के करा दूंगा, हाँ, पूरे के पूरे इंग्लिश की अपन क्या कर देंगे, ऐसी तैसी कर देंगे, ठीक है, बेफिक्र रहिएगा आप बस। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Mahatma Gandhi appealed to the people to dash the cruelties of the British authorities. ठीक है, हाँ, तो महात्मा गांधी ने कहा देखो जितने उनको जुर्म करने हैं सहते चलो। सहते चलो का मतलब क्या होता है? टू टॉलरेट। और टॉलरेट को फ्रेजल वर्ब्स जो है नहीं, पुट डाउन नहीं है। टॉलरेट का मतलब होता है put up with. Option number B is the right answer, option number B, perfect. Next question पे चलते हैं। One of the animals in the zoo dash dead. ठीक है, जू में एक एनिमल क्या है, डेड हो गया है, मर गया है। ठीक है, अब यहां पे एक फर्क है। ठीक है, इस डेड को मैं हटा के एक बार यहां लिख देता हूं, हाँ, इस तरह से इसको क्या लिख देते हैं, डाइड। ये है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो इस डेड हो जाएगा। ये है वर्ब की थर्ड फॉर्म, हैज डाइड हो जाएगा। दोनों में फर्क है। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Perfect, excellent, I like it, बिल्कुल सही है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The approximate meaning of run of the mill. Run of the mill का मतलब क्या होता है? वही रोज वाला शेड्यूल, दाल रोटी खाना, है ना, ऑर्डिनरी डे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा रन ऑफ द मिल का? ऑप्शन नंबर डी है, ऑर्डिनरी। क्लास में इसीलिए फास्ट ले रहा हूं क्योंकि उसका रीजन है मैं आ, कम समय में कम समय में ज्यादा पढ़ा पढ़ाने में विश्वास रखता हूं। ठीक है, totally dedicated to you all guys. Next question पे चलते हैं। एक ऐसा डॉक्टर जो आ, स्किन की डॉक्टर आ, स्किन का डॉक्टर है, ठीक है, स्किन की बीमारियों का इलाज करता है। जियोलॉजिस्ट नो, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट आईज का होता है, आंखों का। Dermatologist is the right answer. और ह्यूमन माइंड, हाँ, आने वाले टाइम में साइकोलॉजिस्ट की चांदी होने वाली है, राइट, समझ जाओ क्यों। हाँ जी, जय श्री राम, जय Shri Krishna. Next question, opposite of the word rigid. ऐसा ही क्वेश्चन आता है, मैं आपको बता रहा हूं, एक क्वेश्चन ऐसा ही आता है। हाँ, रिजिड वर्ड का ऑपोजिट क्या है? तो रिजिड का मतलब कठोर, तो कठोर का ऑपोजिट क्या हो गया यहां पे?
Flexible. Next question पे चलते हैं। हाँ, व्हेन द पुलिस, इसको एक्चुअली, अ, इंग्लिश में पुलिस बुलाते हैं, हिंदी में तो, अ, पुलिस भी बुलाते हैं। हाँ, when the police interrogated the thief, he made a clean breast of everything. Very very important question, 5 star question है ये। हाँ, तो इसे हम क्या कहते हैं? Pleaded innocent no, denied no, confessed. बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी है, confessed is the right answer, confessed. ठीक है, बिल्कुल perfect. Made a clean breast of everything, यानी कि जो भी चीज है उगल देना, डर के या कैसे भी करके। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, Sumit said do you enjoy cricket. देखो दिमाग को ट्रिक्स के हिसाब से अपन को क्वेश्चन करना है। एंजॉय लिखा हुआ है ना, जहाँ भी एंजॉयड लिखा हुआ हो, एंजॉयड, उस पर टिक कर देते हैं। ठीक है, ये एंजॉयड लिखा हुआ, ये हेड के साथ एंजॉयड है, ये गलत हो गया। ठीक है, हाँ, इन ऐसे ट्रिक्स और ऐसी चीजों के लिए आपको मुझसे इंग्लिश पढ़नी पड़ेगी, तो अब वो समय नहीं है। जिन्होंने पढ़ रखा है उनके ऑप्शंस में आपको दिख रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए कर दिया उन्होंने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, मैं एक खास बात बताता हूं जो मैंने बहुत कम लोगों को बताई है जी। आ, मैं प्रीलिम्स की तैयारी कराता हूं, है ना, शानदार तरीके से कराता हूं। 100% की जगह 200% देने की कोशिश करता हूं। लेकिन एक बात बताता हूं मैं, हाँ, मैं सिर्फ प्रीलिम्स तक सीमित नहीं हूं। मेरा आपको फायदा जो है मेंस तक और इंटरव्यू तक उठाना है। तो मेंस में मैं 500% तक अच्छा कराता हूं, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। इसका आपको फायदा उठाना, अगर आपने इसका फायदा नहीं उठाया ना तो कोई सेंस नहीं रहेगा। ठीक है, हाँ, तो पूरा मजा कर लो आप। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। I availed myself dash leave for 2 days. ठीक है, हाँ, राइट। मेंस की भी क्लास मैं ही लूँगा, आपकी चिंता मत करिएगा। ठीक है, आंसर राइटिंग जो होती है ना, हाँ, वो अवेल्ड माइसेल्फ के साथ में हमेशा ऑफ आता है। क्या कर रहे हो तुम लोग, विथ नहीं लगाना है, अवेल के साथ ऑफ आता है, ऑफ ये है ये, हाँ, विथ नो। ठीक है, गलती नहीं करनी एग्जाम में, अपन अब नहीं है वो उस सिचुएशन में गलती करने की। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉ, आप देखो 10 क्वेश्चन इंग्लिश के हो गए, अब जीके के आ गए हैं। हाँ ना ना, फिक्स प्रीपोजिशन है ये, अवेल के साथ में, अवेल के साथ में फिक्स प्रीपोजिशन आता है ऑफ। हाँ, next question, लॉस ऑफ विजन यानी कि शाम के टाइम, यानी कि सात आठ बजे के टाइम, शाम के टाइम मतलब साढ़े छः सात के टाइम आपको दिखना कम हो जाता है। तो ये सारे के सारे जो है, हाँ, विटामिन ए की कमी से होता है, विटामिन ए की कमी से, ठीक है। हाँ, आपको नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है। देखिए कैसे, विटामिन ए की वजह से लॉस ऑफ विजन होता है, विटामिन बी वन की वजह से, हाँ, इसे बिल्कुल नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं। किसने बताया ये? प्रिंस। अरे क्या बात है, इतने दिनों बाद आए हो आप। नाइट ब्लाइंडनेस होता है। हाँ, विटामिन बी वन की वजह से बेरी बेरी होता है। हाँ, विटामिन सी की वजह से, कमी से, है ना, कमी से स्कर्वी होता है। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स, रिकेट्स में क्या होता है, बोन्स बेंट हो जाती है, छोटे बच्चों की होती है ये। कैल्शियम की कमी से टूथ और बोन्स डीके हो जाती है, बहुत जरूरी है कैल्शियम, इसीलिए दूध पीने का और प्रोटीन पाउडर का बोलते हैं। आयोडीन की कमी से यानी कि नमक की कमी से यहाँ पे, आ, बड़ा हो जाता है ग्वाइटर। आयरन की कमी से अनीमिया हो जाता है। हमारे ब्लड के अंदर जो है आयरन सबसे ज्यादा पार्ट है, आयरन। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिया की पहली, एक्चुअली अगर मैं, आ, इंडिया जीके का क्वेश्चन पूछता हूं इसमें, तो भारत की सबसे पहली काउ सेंचुरी कहां पे खुली है? एमपी में, ठीक है। लेकिन ये तो एमपी जीके का क्वेश्चन है, तो एमपी जीके में, आ, ये पूछा है कि भारत की सबसे बड़ी काउ सेंचुरी कहां खुली है एमपी के अंदर, तो वो है अगर मालवा। याद रखना है, फिक्स करना है, फिट करना है अपने दिमाग में, अगर मालवा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हम्म। Indian space research organisation ISRO कब फाउंड हुआ था? देखिए मैंने तो आपको पता था कि ये वाला क्वेश्चन आने की संभावना ज्यादा है, है ना, तो अपने को कंफ्यूज नहीं होना है 72, 62, 58 में, नो, फिक्स फिक्स होना चाहिए 1969 फिक्स। हाँ राइट। हाँ, आरबीआई के हेड कौन है अपने? हाँ, एस सोमनाथ। क्या नाम है? एस सोमनाथ, आरबीआई के, सॉरी इसरो के, इसरो। हाँ, 15 अगस्त 1969, I like it, Rajesh Dubey, very good. हाँ, और ये जो है नेशनल स्पेस डे 23 अगस्त को मनाया जाता है, राइट। क्लास की पीडीएफ 3 बजे ही दे दूंगा, आज अभी फटाफट दे दूंगा, है ना। हाँ हाँ, वो आरबीआई गवर्नर तो शक्तिकांत दास है, राइट। हाँ, सीआईएसएफ और इसरो सेम 1969, बट सीआईएसएफ याद नहीं करना अपन को, only ISRO, only ISRO. Next question, the plan to transfer the power, हाँ, to Indians and partition of country was let down in the. देखिए पावर का ट्रांस, ट्रांसफर होना, हाँ, सेंगोल, सेंगोल अभी आपको पता है ना, नए पार्लियामेंट में स्थापित किया गया है मोदी जी ने, वहाँ से करंट अफेयर्स बन के आया है यहाँ पे हिस्ट्री का क्वेश्चन बन के, क्योंकि पावर ट्रांसफर के अंदर किसका यूज था? सेंगोल का। और ये जो सेंगोल है, हाँ सेंगोल जो है वो लॉर्ड माउंटबेटन ने किसको दी थी? जवाहरलाल नेहरू को दी थी। सेंगोल किसका प्रतीक है? Chola dynasty, very very important, ठीक है। पॉलिटी का क्वेश्चन आ गया, हिस्ट्री का क्वेश्चन आ गया, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन आ गया, तीनों तरफ से इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वालिटी बढ़ानी पड़ेगी, क्वालिटी बढ़ानी पड़ेगी। यूट्यूब की प्रॉब्लम है ये, सेटिंग्स में जाएँ, एडवांस पे क्लिक करें और 360 या 480 कर लीजिए, आपको स्क्रीन सही दिखने लगेगी। हाँ, setting a supreme court, uh, was Calcutta. एक तो क्या है, मैं इंग्लिश की फैकल्टी हूं ना, हाँ, तो setting a supreme court in Calcutta is a part of regulating act of 1773। Regulating अधिनियम 1773 के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई और पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाए गए। तो सबसे पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन थे, फटाफट बताएँ, बहुत जरूरी है। हाँ, बहुत जरूरी है। हम्म। surya sir एक दिन की छुट्टी बना रहे हैं, 10 तारीख को आएँगे, ठीक है। और कल तो मैं भी छुट्टी पे जा रहा हूं, कल आपको करण सर की क्लास देखनी है, हाँ ठीक है। तो ये, आ, वॉरेन हेस्टिंग्स थे, क्या नाम था उनका? Warren Hastings. Very good, very good, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The interim government which took place, interim government जब हुई थी तो उसके हेड कौन बने थे? इंटरिम गवर्नमेंट के हेड, हाँ, बंगाल के वॉरेन हेस्टिंग्स और इंडिया के William Bentinck. Yes, actually Britishers का जो लॉ मेकिंग बॉडी था पहले का, वही चीज तो इंडिया में लाए थे। तो बताता हूं इसका रीजन है, इम्पेकेबल लॉज बनाने का रीजन ये है कि उस समय, हाँ, उनका ये चीज चल रही थी, तो एक्सपेरिमेंट डन था, है ना, तो उन्होंने वही चीज को इंप्लीमेंट किया था इंडिया में, है ना। लेकिन हम तो सब नए तरह से थे ना, इसलिए हमको पता नहीं था। सी राजा गोपालाचारी थोड़ी ना है। अरे क्या कर रहे हो आप? नो नो नो, नेवर, ये सब आंसर गलत है, तुम सभी का आंसर गलत है। बहुत बहुत बधाई आपको। इसका आंसर है जवा-, जवाहरलाल नेहरू। अरे भाई, गवर्नमेंट का हेड तो प्राइम मिनिस्टर होता है ना, है ना। गवर्नमेंट का हेड प्रेसिडेंट पूछते तो यहाँ पे आप राजेंद्र प्रसाद लगाते, राइट है। हाँ, इंटरिम गवर्नमेंट का पूछा है तो वो तो जवाहरलाल नेहरू ही होंगे ना। हाँ, जिन जिन का सही था वेरी गुड जी। वो क्या है कि ये शब्दों का फेर है, जैसे आपके लॉ में होता है, ध्यान रखिएगा, ये ऐसी गलती ना करें। सी राजा गोपालाचारी जो है <coughs> फर्स्ट वाइसरॉय थे इंडियन, पहले इंडियन वाइसरॉय थे ये। और सरदार वल्लभ भाई पटेल की तो अब मैं क्या तो बात कहूँ आपको, बिस्मार्क ऑफ इंडिया और सारे के सारी चीजें इन पे लागू होती है। 545 रियासतें को एक करना, हाँ आज के टाइम में तो जोक है और अनप्रैक्टिकल लगता है, बट उन्होंने किया था उस समय, ठीक है, जब वहां पे टेलीफोन की भी इतनी सुविधाएं नहीं थी। Of the following who has been considered as a grammarian, तो ग्रामेरियन किसे कहा जाता है? ठीक है, ग्रामेरियन बहुत ही पूजनीय ग्रामेरियन है ये संस्कृत के। दो थे, हाँ, एक तो थे पाणिनि और दूसरे थे पतंजलि। पतंजलि की किताब का नाम क्या था? महाभाष्य। महाभाष्य। पाणिनि का क्वेश्चन आ चुका, हाँ, ये कौन सा है? पतंजलि का है। पतंजलि की आ, किताब का नाम है महाभाष्य। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए फिर से ये थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, एक्चुअली थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। Kaziranga national park is located along which river, Indian river? तो काजीरंगा नेशनल पार्क जो है कहां पर है? सबसे पहली चीज तो हमको ये करना है, काजीरंगा नेशनल पार्क वो जो एक सींग का गेंडा है, वन हॉर्न रिनोसोरस जिसे कहते हैं, वो कहां पे है? असम में पाया जाता है, काजीरंगा में, राइट, है ना। और असम कौन सी नदी के किनारे है? ब्रह्मपुत्र, ठीक है। तो इंटरलिंक हो गया, ऑप्शन नंबर सी ब्रह्मपुत्र, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। घाटी गांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर स्थित है? Ghatigaon wildlife sanctuary is located in which district of Madhya Pradesh, बताना है, राइट। हम्म, बारह बज के तीस मिनट पे ही दूसरा मॉक टेस्ट स्टार्ट करूंगा, बारह बज के तीस मिनट पर, तब तक आपके डाउट लूंगा मैं, ठीक है। हाँ, ये है घाटीगांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये है ग्वालियर में। कहां पे है भाई? ग्वालियर, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम्म, इकबाल अवार्ड किससे रिलेशन में दिया जाता है? Iqbal award, interesting. Iqbal award जो है ये उर्दू भाषा में दिया जाता है। किसमें? उर्दू भाषा, creative Urdu writing, perfect perfect. Next question, हाँ, full form of SIM, SIM का फुल फॉर्म क्या है? सिम का फुल फॉर्म क्या है? S I M, subscriber identity module. Subscriber तो है भाई, क्योंकि सब्सक्राइबर्स ही जरूरी है, और बिल्कुल इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए ही है, subscriber identity module is the right answer. Next question पे चलते हैं। हाँ, what does the ASCII stand for? देखिए आस्की को याद करने का मैं तरीका बताता हूँ, बहुत कंफ्यूजन है। एएस का मतलब होता है अमेरिकन स्टैंडर्ड। ऑप्शंस मत देखना, मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूं, सिर्फ इस क्वेश्चन में ऑप्शंस को नहीं देखिएगा। अमेरिकन स्टैंडर्ड, ठीक है। सी का मतलब होता है कोड, ठीक है, कोड। अगर आपने ऑप्शन देख लिया तो कंफ्यूज हो जाओगे क्योंकि सब में कोड है, ठीक है। हाँ, कोड फॉर इंफॉर्मेशन, तो इंफॉर्मेशन हो गया, और लास्ट में क्या हो जाएगा? इंटरचेंज, ठीक है। हाँ, इंफॉर्मेशन इंटरचेंज, तो आंसर क्या हो गया इसका? ऑप्शन नंबर सी हो गया। इस तरह से ही करना है, ठीक है। इंफॉर्मेशन इंटरचेंज, ये लास्ट वाली चीज का ध्यान में रखना है। यही वो क्वेश्चन है, अगर आ गया ना तो बहुत दुख होगा, बहुत दुख होगा जी। हाँ, next question, software for organising, uh, storage, updating and retrieving information is called. देखिए एक फाइल जो है, खूब सारी फाइल्स मिलके एक डेटा बनता है, और खूब सारा डेटा, अ, बनके एक डेटाबेस मैनेजमेंट बनता है, और उस सिस्टम को हम डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम कहते हैं, डीबीएमएस। क्या कहते हैं? और ये जो डीबीएमएस की अगर हम बात करते हैं तो इसका आंसर है database management system, option number B, बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हम्म। Which of the following is और आर मॉडिफायर कीज इन? मॉडिफायर कीज क्या होता है मैं आपको बताता हूं। आ, जैसे कि ये कंट्रोल है, ठीक है, आ, ये विंडोज वाला हो गया, ये ऑल्ट की है और एक ये शिफ्ट की है, ठीक है। इसके साथ कोई और मॉडिफाई करने के लिए कंट्रोल के साथ अगर हम दबाते हैं डी तो मिनिमाइज हो जाता है, कंट्रोल के साथ हम सी दबाते हैं तो कॉपी हो जाता है। इसी तरह से शिफ्ट के साथ अगर ए दबाते हैं तो वो कैपिटल ए आता है, ऑल्ट के साथ एफ फोर दबाते हैं तो क्लोज हो जाता है। तो ये मॉडिफायर कीज हैं, ये तीनों हैं, और इसका आंसर क्या हो जाएगा? All of the above. हाँ, they are not used alone. Nice. Next question पे चलते हैं, इसीलिए इन्हें क्या कहते हैं? Modifier keys. What does H T M L stand for? हाँ देखिए, जो जो स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं बहुत बढ़िया है। हाँ, जो स्टूडेंट नहीं कमेंट कर रहे हैं वो अपने मन में करके और अपने आप को मार्क्स दीजिए, ठीक है। हाँ, खुद से अपना आप करें, बहुत बढ़िया रहता है।
हाँ, what does H T M L stand for? और कोशिश ये करिए, करा करिए, हाँ, कि वापस ये क्लास नहीं देखनी, नेवर एवर, ठीक है। हाँ, मैं आपको बताता हूँ, एक छोटी सी बात बतानी है आपको। आ, मैं इंग्लिश की फैकल्टी हूँ, जीके जीएस की फैकल्टी हूँ, करंट अफेयर्स की हूँ, कंप्यूटर की हूँ, सबकी हूँ। लेकिन उससे पहले मैं पता है किसकी फैकल्टी हूँ? स्पोकन इंग्लिश और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की, है ना। तो ये मेरा काम है आपके दिमाग में इस चीज़ को फिट करना। आपको सिर्फ क्या करना है, एक बार मेरी क्लास को देख के सुनना है बस। क्या करना है? सुनना है। बाकी मैं, मेरा काम मेरे को आता है, मैं अपना आप कर लूंगा, ठीक है। हाँ, ये मैं सभी को बोलता हूं, हमेशा बोलता हूं, ठीक है। तो आपको सिर्फ क्या करना है, सिर्फ सुनना है, लेकिन अटेंशन दे के, नहीं तो मैं भी कुछ नहीं कर पाऊंगा। ओके, हाँ, एच टी एम एल का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। कहाँ है भाई? Option number B. Next question, what is the full form of M I C R, magnetic ink character reader? कहाँ दिख रहा है भाई magnetic ink character reader? Option number A, बिल्कुल perfect. Next question, what is the full form of internet communication protocol TCP IP? TCP का मतलब होता है ट्रांसफॉर्मेशन, uh, क्या लिख रहा हूं मैं, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और आईपी का मतलब होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है। आईपी एड्रेस जो प्रोवाइड करता है। आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी, राइट। हाँ, next question, the basic goal of computer process is to convert data into, data को किस में कन्वर्ट करता है? ठीक है, हाँ, डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करता है, और इंफॉर्मेशन किस में करती है? फाइल में। याद रखिएगा, गलत नहीं करना है क्वेश्चन को। हाँ, और यूनिवैक का फुल फॉर्म की अगर हम बात करते हैं यूनिवैक की, तो वो होता है यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर, ठीक है। यूएनआईवी का यूनिवर्सल, ए का ऑटोमेटिक और सी का कंप्यूटर, राइट। हाँ, when you want to move some text, किसी टेक्स्ट को इधर से उधर मूव करना है, है ना, from to a different page, दूसरे पेज पे, the best method is drag and drop नहीं होता, नेवर, ठीक है, नेवर। इसका आंसर है कट एंड पेस्ट। वहां से कट करो, जहां पे आपको पेस्ट करना है वहां पे पेस्ट कर दो, राइट। नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, ये मॉक टेस्ट है। अभी मैं बारह बज के इकतीस मिनट पे ही आ, दूसरा टेस्ट स्टार्ट करूंगा। कैलकुलेशन फिक्स है, ठीक है, 12:31 तक, ताकि जो है अगला टेस्ट किसी का भी मिस ना हो। अब आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। हाँ, सबसे पहले तो इस क्लास के बारे में मैंने बताया ही था आपको कि MPCJ के 50 मॉक टेस्ट एक ही क्लास में ला रहा हूँ मैं। देखनी है आपको, प्रेजेंट रहना है। कितनी बजे? 10 जनवरी का जो है, हाँ, ब्रेकफास्ट मेरे साथ है आप लोगों का 10:30 बजे इलेक्ट्रॉनिक ब्रेकफास्ट है। साथ साथ में अपन नंबर ऑफ क्वेश्चन करेंगे। एक कॉपी और पेपर लेके बैठना है, कॉपी और पेपर लेके बैठना है और 10 के 10 क्वेश्चन हर 50 में आपको करने हैं। बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। हाँ जी, उस मॉक टेस्ट के अंदर मैं हाई लेवल के क्वेश्चन भी लाऊँगा, सुपर हाई लेवल के भी लाऊँगा और बेसिक लेवल के भी लाऊँगा। तीनों, मतलब 50 तरह के अलग-अलग पेपर, आप खुद सोच लो ना क्या वो लेवल होगा उसका जी। और अब जो है, हाँ, अपनी कॉपी के अंदर 1 से लेके 35 तक लिख लो और अपना टेस्ट स्टार्ट करो फटाफट। 1 से लेके 35 तक, 1 मिनट का समय है आपके पास, जल्दी करिए, ठीक है, जल्दी करिए। कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन कुछ नहीं होता है, नॉट ओनली के साथ, बट ऑल्सो, इफ के साथ, बट आता है, स्केर्सली के साथ व्हेन आता है, है ना, लेस्ट के साथ शुड आता है, ये सब होते हैं कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन। हाँ, मैं, आ, 5 मिनट का टॉपिक है, मैं पढ़ा दूँगा। कॉपी पेन लेके आओ फटाफट से, 35 क्वेश्चन करने हैं। हम्म, ओके, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं मॉक टेस्ट 2। मॉक टेस्ट 1 में लगभग 7 क्वेश्चन रॉन्ग हुए। सोच लो आप 35 में से 7 गलत, उस 7 पे फोकस करो, जो क्वेश्चन गलत हुए हैं उस पे फोकस करो। हाँ, वोकैब की क्लास लेनी पड़ेगी, जरूरी है, समझिए बात को। हाँ जरूरी है, एक साथ इतना नहीं हो सकता है, लोड नहीं लेना, राइट। चलो सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा। सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन के 5 क्वेश्चन, फिर 10 इंग्लिश के, फिर 10 जीके के और फिर 10 जो है कंप्यूटर के। फर्स्ट मॉक टेस्ट में 3 गलत, वेरी गुड। अभी मैं इसकी रिपोर्ट लूँगा आप सबसे। सबसे पहला question, prohibition of traffic in human beings. जब मैं क्वेश्चन पढ़ूँगा तब आपको आंसर सोचना है और फिर मैं फटाफट आंसर कराऊँगा। 35 में से कितने नंबर आए लास्ट में बताना है, लास्ट में, ठीक है। Prohibition of traffic in human beings की बात करें तो देखो आर्टिकल 23 में ह्यूमन ट्रैफिकिंग लिखा है और 24 में फैक्ट्रीज में बच्चों को, आ, वो लिखा है। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number, uh, B, article 23। Next question की बात करते हैं। The concept of public interest litigation originated from which country? PIL जो है कौन सी कंट्री से लिया गया है? द यूके, फ्रांस, यूएसए और रशिया, राइट। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? हम्म।
हाँ परफेक्ट, इसका आंसर है द यूएसए। बिल्कुल यूएसए से लिया गया है और यूएसए से फंडामेंटल, अ, ड्यूटीज भी ली गई है। फंडामेंटल ड्यूटीज जिसे यूएसए के अंदर, अ, बिल ऑफ राइट्स कहते हैं, राइट्स ऑफ बिल कहते हैं, बिल ऑफ राइट्स जो भी कहते हैं, हाँ ठीक है, वहीं से लिया गया है। Next question, the power of the Supreme Court of India to decide disputes between the centre and the state falls under its. तो ये जो पावर है ना सुप्रीम कोर्ट का सेंटर और स्टेट्स के डिप-, अ, करने का, हाँ, उसे हम, अ, ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं? Original jurisdiction. Very very important, very very important. अच्छा सॉरी, फंडामेंटल राइट्स, हाँ हाँ, fundamental rights, bill of rights कहते हैं, हाँ फंडामेंटल राइट्स है ना, right. Magna Carta of India, fundamental rights को क्या कहते हैं? Magna Carta of India, right. Fundamental duties तो, आ, दूसरी जगह से ली गई है, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं। हम्म। हाँ, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर भी हो सकता है, रिकॉग्निशन भी हो सकता है, दोनों का मतलब सेम होता है, ठीक है, परफेक्ट है। ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन में आता है। Next question, which article of constitution is related to establishment of election commission? 323, तो 324, सॉरी, आर्टिकल 324, सीधा सीधा। हाँ हाँ बिल्कुल, ये लो वापस लिख देते हैं। फंडामेंटल राइट्स कहाँ से ली गई है? यूएसए से। और फंडामेंटल ड्यूटीज कहाँ से ली गई है? रशिया से, यूएसएसआर से, ठीक है, परफेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, डीपीएसपी आयरलैंड, ये लीजिए, डीपीएसपी कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से। हाँ, next question, which of the following is the first committee establishment for the, uh, Panchayati Raj institution? तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के लिए पहली कमिटी जो थी उसका नाम क्या था? Balwant Rai committee, option number A. हाँ राइट, देखियो, देखो ईमानदारी से बताना है 35 में से कितने आए, ठीक है, ईमानदारी से। और जिन लोगों ने बीच में स्टार्ट किया है तो कोई बात नहीं, वो उतने में से बता दीजिएगा। हाँ, इट इज टाइम, देखिएगा जब भी इट इज टाइम हो, वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ध्यान से सुनिएगा। हाँ, या इट इज हाई टाइम हो, ठीक है, जब भी इट इज टाइम और इट इज हाई टाइम हो, इसका मतलब होता है पास्ट सिंपल। इस फ्रेज का मतलब होता है पास्ट सिंपल। और जब भी पास्ट सिंपल लगाते हैं तो वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है, वर्ब की सेकंड फॉर्म। तो लीव का मतलब है छोड़ना, लेफ्ट का मतलब है छोड़ा था, यानी कि हम चले गए थे, लेफ्ट। हमेशा और हमेशा यही लिखना है, कुछ भी एक्सपेरिमेंट नहीं करना। मन क्या कहता है, दिमाग क्या कहता है, नथिंग। दिल क्या कहता है, कुछ नहीं।
हाँ, जो मैंने कहा है final, that's it. Next question पे चलते हैं। When the principal entered the class, uh, sorry class, जब प्रिंसिपल एंटर हुआ था, हाँ कहाँ पे, क्लास में, तो एक स्टूडेंट जो है ब्लैक बोर्ड पर लिख रहा था हो सकता है, लिख रहा है हो सकता है। कैसे पता चलेगा? यहां से। अगर ये प्रेजेंट टेंस है तो इज आ जाएगा, अगर ये पास्ट टेंस है तो वॉज आ जाएगा। तो इधर से अपना आंसर क्या आ जाएगा? Was writing. एक्सीलेंट, मैं आंसर देख रहा हूं सबका अच्छा आ रहा है, गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। She is dash girl in the class. ठीक है, देखिए क्लास के अंदर जब हम एल्डर की बात करते हैं तो ये ब्लड रिलेशन के अंदर बड़ा होता है, ब्लड रिलेशन, ठीक है, खून के रिश्ते में बड़ा होता है। और जब हम ओल्डर की बात करते हैं तो ये होता है एज में बड़ा, ठीक है। हाँ, तो मुझे बताओ क्लास में सब उसकी बहनें तो होगी नहीं, है ना, बहनें तो होगी नहीं, तो ये एल्डेस्ट तो हो नहीं सकता। हाँ, ऐसा है नहीं पचास की पचास बहनें हो गई उसकी ब्लड रिलेशन में, नेवर। तो इसीलिए इसका आंसर क्या है? The oldest. बस इन्हीं चीजों के लिए, इन्हीं चीजों के लिए आपको दस वाली क्लास देखनी जरूरी पड़ जाती है, ठीक है। Next question, many a dash dash injured, many a dash dash injured. तो देखो जब मैनी लिखा हुआ आता है तो हमको क्या लगाना है? पैसेंजर्स, ठीक है। हाँ, लेकिन जब मैनी अ लिखा हुआ आता है, जब मैनी अ लिखा हुआ आता है तो उसके साथ पैसेंजर लगाना है, सिंगुलर यानी कि एक वचन, एक वचन, ठीक है। तो मैनी अ पैसेंजर आएगा और पैसेंजर के साथ भी क्या आएगा? वॉज, क्योंकि यहां पे सिंगुलर है ना पैसेंजर, तो यहां भी क्या आएगा? वॉज, ठीक है। फिक्स कंसेप्ट है, कुछ भी चेंज नहीं है, कंसेप्ट फिक्स है, right. Next question, passenger were नहीं आएगा, पैसेंजर के साथ वर नहीं आता, पैसेंजर के साथ वॉज आता है। अगर मैनी पैसेंजर्स लिखा हुआ होता तो were, many a passenger was. PDF कितनी बजे मिलेगी? क्लास खत्म होते ही दे दूंगा, चलो आज तो, हाँ पढ़ते रहना। Neither of them dash given the correct answer. English की खास बात यह है कि, हाँ, इंग्लिश की खास बात यह है, आम, कि आप, आ, हाँ ये वो रूल्स है, बिल्कुल जेएलओ में भी पढ़ाया था ये, बिल्कुल सही, वेरी गुड। हाँ हाँ, तो ये जो अपन एक बार पढ़ा अपन ने ऑनलाइन और एक बार दूसरी बार ऐसे पीडीएफ से देख लिया तो दिमाग में फिट हो जाएगा। Neither of them dash given the correct answer, neither of them के साथ में गलत, हाँ वेरी गुड, अब सही है। ईच, एवरी, Either of, neither of, इन सबके साथ में हमेशा सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब आएगी। ये प्लूरल है, ये प्लूरल है, ये प्लूरल है, ऑड वन आउट किया, आंसर क्या आ गया? हैज। ठीक है, हाँ हैज, सिंपल है, बहुत हार्ड नहीं है ये, सिंपल सा है। नाइदर ऑफ के साथ सिंगुलर ही आएगा, हैज लगा देंगे। Next question, the opposite of the word acquitted. देखिए एक्विटेड का मतलब क्या होता है? आम, बिल्कुल बिल्कुल 10 जनवरी के साथ में मैं आपको हाँ रूल्स एक्सप्लेन भी करता चलूंगा, ठीक है जी हाँ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कन्विक्टेड। ऑपोजिट वर्ड बताना है, ऑपोजिट ही आएगा। Next question, some rules are very rigid, others are flexible. Next question, the door bell dash for the last ten minutes. फटाफट से बताए इसका आंसर, बहुत जरूरी क्वेश्चन है ये, मेरे को देखना है आप लोग इसका आंसर क्या करेंगे। तीन साल से, तीन साल से लगातार ये क्वेश्चन आया है। एक्सोनरेट का मतलब भी बाइज्जत बरी करना होता है, एक्सोनरेट मतलब बाइज्जत बरी करना। हम्म। सी कर रहे हो तुम सब लोग, कुछ लोग ए भी कर रहे हैं जी। मैं आपको बताता हूं, वो डोर बेल जो है पिछले 10 मिनट से बज रही है, यानी कि present perfect continuous tense has been ringing, option number C. Excellent, बहुत मतलब रुकिए, मैं है ना आ, आपने इस क्वेश्चन का आंसर दिया है तो मैं आपको कुछ भेजना चाहूंगा। हाँ ये देखिए मेरी तरफ से क्या आया है आपके पास में, ये देखिए, एक्सीलेंट, सुपर स्प्लेंडेड स्टूडेंट्स हो आप लोग, सुपर स्प्लेंडेड, शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Find out the correct sentence, इसमें से करेक्ट क्या है, ठीक है। और मैं आपको क्लियर बता देता हूं, हाँ मेरी मेहनत को खराब मत करना, डेढ़ महीने से जो पढ़ा रहा हूं उसका रिवीजन चल रहा है ये। हाँ आप बस एक छोटी सी विश है, बस एक ही छोटी सी विश है, वो आपको पूरी करनी है मेरी बस, और कुछ भी नहीं है। वो एक ये है कि टेंशन नहीं लेना एग्जाम की, ठीक है, एग्जाम की टेंशन नहीं लेना, डीमोटिवेट मत होना बस। हाँ एग्जाम अच्छा हो बहुत अच्छा हो, खराब हो बहुत खराब हो, हाँ आपका दिमाग को स्थिर रखना और बाकी सब अच्छा हो जाएगा, ठीक है। बस ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे और ये रिक्वेस्ट मान लेना प्लीज़, ठीक है। इसका आंसर ये समझ लीजिए कि एक तरह से वो आ, वापस आप मेरे को एक छोटा सा आ, टोकन ऑफ दे रहे हैं आप कुछ ऐसा जी।
राइट, हाँ, इसका आंसर है the French speak French. The French का मतलब होता है people of France, people of France, हाँ, और फ्रेंच का मतलब, हाँ बिल्कुल राइट, बहुत ही बढ़िया। अब देखो तो सही, यहाँ पे इतने दिन इंग्लिश नहीं पढ़ाई है मैंने, क्योंकि वो जीके जीएस और कंप्यूटर और इसका कोर्स कंप्लीट करना था, बट अब तो स्टूडेंट ही जो है यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहे हैं कि सर इसका ऐसे होगा, इसका ऐसे होगा। इससे ज़्यादा और क्या चाहिए होता है एक टीचर को। हाँ, ही राइट्स पोएम का पैसिव वॉइस बताना है, ठीक है। हाँ, ही राइट्स पोएम का पैसिव वॉइस, तो पोएम्स के साथ आर आता है, तो पोएम्स के साथ क्या आता है, आर। तो पोएम्स आर कहाँ है, ये रहा, written by him, option number B हो गया, बिल्कुल परफेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ राइट, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following is, uh, known as state bird of Madhya Pradesh? English complete, बाकी 50 mock test में मिलेंगे इंग्लिश का। हाँ, स्टेट बर्ड ऑफ मध्य प्रदेश की बात अगर हम करें तो वो है, हाँ, दूधराज, ठीक है, हाँ, fly catcher Dudhraj. Next question, how many divisions, uh, are there in Madhya Pradesh as per census 2011? तो कितने डिवीजन है अभी एमपी में, कितने डिवीजन है? 10 डिवीजन है, 10। Next question, the eastern most place of India is, uh, located in. Eastern most point पूछा है, नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट तो अब लद्दाख हो गया, जम्मू नहीं है, लद्दाख है। सदर्न मोस्ट पॉइंट तमिलनाडु हो गया, कन्याकुमारी का, है ना। वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट गुजरात, और उधर क्या हो गया, हाँ, ये क्या है, मैं बार बार बोलता रहता हूँ ना, इसीलिए आप सबका आंसर वेरी गुड। आंसर है सी, अरुणाचल प्रदेश, किबितू गांव, वेरी गुड। हाँ, कौन सा आर्टिकल बताता protection against arrest and, uh, detention in certain cases, कौन सा बताता है? राइट, हाँ राइट, फटाफट बताएँ, भूख लगने लग गई है, जल्दी से बताएँ इसका आंसर। हाँ, आर्टिकल 22 is the right answer, बिल्कुल परफेक्ट है आर्टिकल 22, बहुत ही बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Who was the first to raise the slogan इनकलाब जिंदाबाद? इनकलाब जिंदाबाद जो है, आ, एक तो दत्त साहब थे एक, और एक दूसरे पर्सन थे जो इनमें से एक है। हाँ, उनका नाम क्या था? बुतकर, बुकेश्वर, कुछ ऐसा कुछ अजीब सा नाम था थोड़ा सा। हाँ, तो इसका आंसर दूसरे पर्सन का नाम पता अपन को, भगत सिंह, ठीक है। इनकलाब जिंदाबाद करके, हाँ, उन्होंने बम फोड़ दिया था, ठीक है। क्या फोड़ दिया था? बम। Next question.
The greatest historian of, हाँ, बटुकेश्वर दत्त और Bhagat Singh. Thank you so much. Right, the greatest historian of the reign of Akbar who wrote Akbarnama and Ain Akbari. ठीक है, हाँ, अकबरनामा एक किताब है जिसकी तीन किताबें हैं, उसमें से एक आईन अकबरी है। वो तीनों किसने लिखी है? अबुल फजल ने लिखी है। किन कई कई किताबों में ये लिखा गया है कि जो अबुल फजल है वो बैरम खान के बेटे हैं। बैरम खान वही है जो केयर टेकर थे अकबर के, और फिफ्टीन ट्वेंटी, आ, 1556 में जो सेकंड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था अकबर वर्सेस हेमू, वो अकबर की तरफ से बैरम खान ने लड़े थे। Next question, which area of Madhya Pradesh, uh, is known for white tiger? देखिए सफेद टाइगर कहाँ है? ठीक है, व्हाइट टाइगर जो है, uh, कहाँ की ज्यादा फेमस है? ठीक है, व्हाइट टाइगर मध्य प्रदेश में। आ, मालवा छत्तीसगढ़, आ, देखिए रीवा जो है, हाँ रीवा जो रेवा नदी के किनारे है, एमपी और यूपी के बॉर्डर पे है। हाँ, next question, who compose the song सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा? हाँ, wow, goosebumps, goosebumps, right. तो किसने लिखा है ये? तो ये पर्सन है इनका मोहम्मद इकबाल ने लिखा है, मोहम्मद इकबाल, फेमस पर्सन। हाँ, next question, choose the name of tourism in Madhya Pradesh which is internationally renowned and is connected to daily air service. ठीक है, सबसे पहले तो इसका आंसर खजुराहो नहीं है। खजुराहो जो है हमारे, अम, cultural capital of G twenty थी, cultural capital of G twenty, Khajuraho. Khajuraho is very important, आपके एग्जाम में आने के चांस बहुत ज़्यादा है। इसका आंसर है कान्हा नेशनल पार्क, कान्हा किसली। ठीक है, हम्म, और वो जो कूनो नेशनल पार्क है वो है श्योपुर में, याद रखिएगा। Next question, to which dynasty Khajuraho temples, uh, belong? Khajuraho temple जो है किसको बिलोंग करते हैं बताना है। चंदेल रूलर, uh, रोटेला, गुप्ता या फिर मौर्य। तो मौर्यंस ने मध्य प्रदेश में बहुत ही कम जग-, चीजें बनाई थी, हाँ ठीक है, कुछ स्तूपाज और वो बनाए थे, बट जो है चंदेल रूलर ने खजुराहो टेम्पल्स बनाए हैं, very important. Next question, dash is the smallest unit of data in a computer. सबसे स्मॉलेस्ट डेटा कौन सा है? इन टेस्ट में करंट अफेयर्स के क्वेश्चन इसलिए नहीं कराए क्योंकि वो कल हो चुके हैं, कल सारे हो चुके हैं। हम्म।
हम्म, बिल्कुल बिट है, बिट के बाद बाइट आता है, सॉरी बिट के बाद निब्बल आता है, निब्बल के साथ में बाइट आता है, बाइट के बाद में केबी, केबी किलो बाइट, फिर एमबी मेगा बाइट, फिर जीबी गीगा बाइट, फिर टीबी टेराबाइट और फिर PB petabyte. Next question, which of the following is natural element used in primary element in computer chips? Computer chips में क्या चीज का प्राइमरी एलिमेंट माना जाता है? कंप्यूटर चिप में सबसे छोटी चीज जो प्राइमरी एलिमेंट है वो क्या है? हाँ, निब्बल का मतलब होता है, आ, four nibble equal to, आ, one byte होता है, ठीक है, हाँ वन बाइट। आ, बिल्कुल सिलिकॉन चिप्स होती है, सिलिकॉन चिप्स वैक्यूम ट्यूब्स जो थे उससे बने अपने चिप्स, चिप्स से फिर इंटीग्रेटेड सर्किट बने और फिर माइक्रो प्रोसेसर जो अभी अपन यूज कर रहे हैं। Next question, what kind of language can computer understand? तो कंप्यूटर देखिए असेंबली लैंग्वेज ही समझता है, ठीक है, कंप्यूटर असेंबली लैंग्वेज समझता है। सिंपल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ, आ, देखिए ये मेरे को समझाना पड़ेगा, एक बार समझ में आ गया तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। A digital computer process information in which form? Digital computer process जो होता है ना, इंफॉर्मेशन को अलग-अलग जगह रखता है, हर इंफॉर्मेशन को अलग जगह रखता है। एक, आ, फाइल का डेटा इस जगह तो दूसरी फाइल का डेटा पास में, लेकिन एक साथ मिक्सअप नहीं करता हमारे दिमाग की जैसे। तो अपन सब मिक्सअप है। उसी चीज को, सेपरेशन को, ये जो सेपरेट वर्ड है ना, सेपरेट, इसका मतलब होता है डिस्क्रीट, डिस्क्रीट, ठीक है। तो सेपरेशन का मतलब डिस्क्रीट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर है। ये समझाना बहुत जरूरी था, एग्जाम में आने के चांस है इसके, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ, फोर बाइट में वन निबल, बिल्कुल सही। Who had built the first electronic digital computer? ये जो पहला डिजिटल कंप्यूटर ये बना के तैयार हुए थे वो ये है, और इनका नाम क्या है बताना है। इनका नाम है जॉन एटेनसॉफ। क्या नाम है? जॉन एटेनसॉफ। हाँ, इनको father of electronic computer, digital computer कहा जाता है, राइट। फादर ऑफ कंप्यूटर, देखिए फादर ऑफ कंप्यूटर कौन है? Charles Babbage. Father of modern computer कौन है? फादर ऑफ मॉडर्न कंप्यूटर, हाँ कमेंट बॉक्स में भी बताइएगा इसको। Father of modern computer, very good, Alan Turing, very good, Alan Turing.
और एक और जो फादर ऑफ एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, जिनका नाम क्या है, जॉन मैकर्थी। ठीक है, जॉन मैकर्थी, ये है वो personality, father of artificial intelligence. आने वाले टाइम में पता नहीं क्या-क्या चीजें होगी, मैं आपको बता रहा हूँ। क्वांटम कंप्यूटिंग आने वाला, आ, एआई से भी पावरफुल रहेगा ये क्वांटम कंप्यूटिंग। ठीक है, next question, the system unit of a personal computer typically contains which of the following. इनमें से क्या-क्या चीजें रखता है कंप्यूटर एक टिपिकली, तो ये तीनों ही है। ठीक है, ये तीनों ही है, ये तीनों चीज मदरबोर्ड पे होती है। ठीक है, मदरबोर्ड पे। और ये आंसर क्या है इसका, all of the above. Simple सा question. Motherboard is heart, heart of computer, and brain of computer क्या होता है, सीपीयू। हाँ, और आईज ऑफ कंप्यूटर कौन सी होती है, कैमरा या सीपीयू, है ना। Which of the following is the smallest high speed storage area. तो स्मॉलेस्ट और हाई स्पीड जो होता है, अ, स्टोरेज एरिया, वो होता है रजिस्टर होता है। क्या होता है, रजिस्टर। सीपीयू के अंदर होता है रजिस्टर। हाँ, सीपीयू का full form central processing unit. Next question, which of the following devices is used for, uh, video games. अरे वाह, टेकन 3 गेम तो खेला ही होगा, जिस जिसने खेला है मी जरूर लिखिए, या पी एस फोर, पी एस फाइव कभी तो खेला होगा, उसमें ऐसे ऐसे कुछ ना कुछ आपने जॉयस्टिक को हिलाया ही होगा। Right, option number C, perfect. Right, next question, which of the following define. और सुपर कंप्यूटर्स में जॉयस्टिक का एक बहुत बड़ा खेल है, सुपर कंप्यूटर में जॉयस्टिक भी लगा के रखते हैं। हाँ, smackdown. Which of the following define the meaning of RAM. RAM का मतलब random access memory. Random access memory एक ऐसी चीज है जो रीड भी होती है और रिटर्न भी होती है। ठीक है, रीड भी होती है और रिटर्न भी होती है। आंसर क्या हो जाएगा, it is a memory which, uh, both read and write. लेकिन रीड ओनली मेमोरी सिर्फ रीड होती है। ठीक है, नॉन वॉलेटाइल भी होती है, यानी कि उसको चेंज नहीं कर सकते। द कॉपीज ऑफ डेटा और program files are always stored as a safety. देखो, मैं आपकी जो पीपीटी है जितनी भी जो बना रखा होता हूँ उसका मैं वापस टेस्ट लेता हूँ, आपको पता है, है ना। वो चीज, हाँ, मैं हमेशा एक बैकअप तो रखना पड़ता है ना सेफ्टी के लिए। हाँ, कंप्यूटर खराब हो जाए तो सब कुछ क्या हो जाएगा, बूम, तो वो रैम होता है, सॉरी बैकअप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा डेट्स इट। अब मुझे फटाफट से बताएँ 35 में से कितने नंबर आए हैं आपके, फटाफट बताएँ। और ये वाली क्लास आपको इनविटेशन है खास, वाओ, ये वाली क्लास आपको इनविटेशन है खास, अच्छा मैं शायर भी हूं अब, देखिए यहाँ पे आप, हाँ तो ये जो है 10 जनवरी को है, मैं आपका देख लेता हूँ। 9 रॉन्ग है, 35 में से 34, वेरी गुड, 30 गुड, 26 कम है थोड़ा स्कोर, 30 32 राइट, 30 के ऊपर आए तो मजा आ जाता है। इंग्लिश के गलत है, ध्यान रख लो, हाँ इंग्लिश में थोड़ा फोकस कर लो। हाँ 30 31 32, देखो कट ऑफ तो यहीं पे हो रही है डिसाइड। निशु 35 में से 40 कैसे आ सकते हैं? इकबाल वाला गलत है, एक जीके में रॉन्ग, कंप्यूटर में 2 रॉन्ग एंड 1 टुक्का सर, अरे वेरी गुड। हाँ 4 गलत है, अच्छा अच्छा, जीके का थोड़ा जो भी चीज़ है ना उस पर फोकस करो, और जो चीज़ नहीं होना उसको छोड़ दो, अब एक्सपेरिमेंट नहीं करना, ठीक है। हाँ और ये 10:30 बजे क्लास रहेगी, कंफर्म है, ठीक है। और ये क्लास हो चुकी है, आप देख लीजिएगा यहाँ पे, राइट। और ये सबका इसका पीडीएफ अभी मैं भेज रहा हूँ, थोड़ी ही देर में भेज रहा हूँ, घर पहुंचते ही surya sir underscore English पे इसका पीडीएफ मिल जाएगा, वो डाउनलोड करके आपके पास रख लेना, राइट। हाँ ये हमारा बैच है, MPCJ ना सॉरी ऑल इंडिया judiciary का है। इस पे आप इस मोबाइल नंबर पे देख के आप पूछ सकते हैं जो भी आपको पूछना। 5 डे फ्री डेमो क्लासेस भी है, राइट। ओके देन, तो मिलते हैं हम परसों, कल छुट्टी है मेरी, ठीक है। हाँ कल करण सर की क्लास अटेंड करनी है आप सबको। हाँ जय हिंद, thank you so much, have a nice day, God bless you and all the very best, thank you.